आज इस वीडियो में हम बात करेंगे 500 रुपई के कीमती स्टार नोट्स के बारे में लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि 500 रुपई का हर स्टार नोट कीमती नहीं होता उसे कीमती बनाता है चार एलिमेंट्स का कॉम्बिनेशन और ये एलिमेंट्स हैं पहला उस नोट का सिगनेचर दूसरा उस नोट का एर तीसरा उस नोट का प्रिफिक्स और चोथा उस नोट का इनसिट तो आएए देखते हैं 500 रुपीज न्यू सिरीज के कीमती स्टार के नोट्स सिर्फ इंडियन कॉइन पेल्स पर तो आएए सबसे पहले देखते हैं उन चार एलिमेंट्स की प्लेसिंग को नोट पर उनकी प्लेसिंग को जो किसी भी स्टार के नोट को कीमती बनाने का काम करते हैं यानि कि उन चार एलिमेंट्स का कॉम्बिनेशन अगर वैसा मिल जाये जैसा कि मैं आपको बताता हूँ तो वो स्टार का नोट कीमती हो सकता है और उन एलिमेंट्स में सबसे पहला एलिमेंट है सिगनेचर जो आपको नोट के यहां दिखाई देगा 500 रुपई के नए नोट में आपको सिगनेचर यहां दिखाई देगा जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं हिंदी में सिगनेचर और यहां पर इंगलिश में सिगनेचर है उसके बाद जो दूसरा element है वो है उस note का year जो note को पलटने पर आपको यहां दिखाई देगा यहां पर 2020 इस note का year है तो दूसरा element है year जो कि आपको note को पलटने पर दिखाई देगा तीसरा element है prefix prefix कहा जाता है letter और number के उस combination को जो star और serial number के पहले देखने को मिलता है जैसे कि यहां पर आप देख रहे हैं it, l, w यह number और letter का एक combination है जो आपको star और serial number के पहले देखने को मिलता है इसे कहा जाता है prefix तो it, l, w इस note का prefix हुआ और चोथा element है insert अगर आप इस note में ध्यान से देखेंगे तो आपको यहां पर star के पीछे एक letter s लिखा दिखाई देगा यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर letter s लिखा दिखाई देगा यह star के नीचे भी हो सकता है, serial number के नीचे भी हो सकता है तो इस letter s को जो की हलका सा serial number या star के पीछे बना दिखाई देता है इसे कहा जाता है inset जी हाँ inset और बहुत से notes में ये inset नहीं होता तो उस तरह के notes को कहा जाता है plain inset तो ये चारो element का combination मिलकर किसी भी note को किसी भी star के note को बनाता है कीमती तो आईए सबसे पहले देखते हैं 500 रुपए का extremely rare star का note और उस note के 4 element combination क्या है उस note पर signature आपको दिखाई देने चाहिए उर्जित पटेल के उस note के governor है उर्जित पटेल उस note को पलतने पर आपको year दिखाई देना चाहिए जैसा कि मैंने बताया उस note को पलतने पर आपको year दिखाई देना चाहिए 2016 यहाँ star और serial number के पहले उस note का prefix होना चाहिए 0cc at l w की जग़ आपको दिखाई देना चाहिए 0cc और चौथा element उस note का insert S की जगह आपको दिखाई देना चाहिए capital letter L capital letter L, S की जगह आपको यहाँ दिखाई देना चाहिए capital letter L जो कि उस note के serial number या star की नीचे आपको हलका सा दिखाई देगा लेकिन दोस्तों ये एक बहुत ही extremely rare star का note है इसलिए ये चाहर element ही काफी नहीं है इसे इतना कीमती और rare बनाने के लिए इसमें एक बहुत ही ज़रूरी खास बात है और वो बात ये है कि यहाँ पर इसका जो उपर का जो number है उपर का जो serial number है उसके prefix और serial number के बीच में आप जो star का mark देख रहे हैं वो star का mark प्रिंट ही नहीं हुआ यानि कि यह star का mark missing है उपर के serial number से star का mark missing है और नीचे के serial number में star का mark साफ साफ दिखाई दे रहा है यह एक प्रिंटिंग मिस्टेक है जो इस note को बहुत कीमती बना देती है बहुत rare बना देती है तो अगर आपके पास 500 रुपे के star के note में मैंने जो element बताए हैं चारो element आपको दिखाई देते हैं और उसके अलावा उपर के serial number से star का mark missing है तो यह एक बहुत ही कीमती note है लेकिन फिर भी अगर आपके पास इस note है तो इस note के आपको मिल सकते हैं 5000 रुपे से लेकर 50,000 रुपे तक जो depend करेगा कि आपके पास इस note की condition क्या है और market में फिलहाल उस note की demand कितनी है तो यह है 500 रुपे का एक extremely rare note जो आपको 5000 रुपे से लेकर 50,000 रुपे तक दिला सकता है depending on condition and market demand अब देखते हैं 500 रुपे का अगला कीमती star का note तो आईए अब देखते हैं 500 रुपे का वो star का note और उसके वो चार element जो उसे बना देते हैं कीमती तो अगर आपके पास 500 रुपे का star का एक ऐसा note है तो उसे लेकर बैठ जाएए और उसमें चेक कीजिए वो element जो मैं आपको बताता जा रहा हूँ सबसे पहले उस note में signature होने चाहिए उर्जित पटेल के जी हाँ उस note में आपको आगे की तरफ signature दिखाए देने चाहिए उर्जित पटेल के इस note को पलटने पर आपको year दिखाए देना चाहिए 2018 इस note का year होना चाहिए 2018 और यहाँ पर prefix इस note का prefix होना चाहिए जीरो, सी, डी जीरो, सी, डी और इस note का inset होना चाहिए capital letter L इस note का inset होना चाहिए L अगर ये चारों combination यानि कि उस note पर signature है उर्जित पटेल के उस note का year है 2018 उस note का prefix है 0CD और उस note का inset है L ये चारों combination अगर आपको अपने star note में दिखाई दे रहे हैं तो ये एक बहुत ही कीमती star का note है जिसकी market value आपको मिल सकती है 2000 रुपे से लेकर 4000 रुपे तक जो कि depend करेगा उस note की condition पर और उसकी market demand पर तो ये था 500 रुपे का दूसरा कीमती star का note और अब ये रहा 500 रुपे का तीसरा कीमती star का note तो आएए देखते हैं वो चार element और उनका combination जो इस star के note को बना देते हैं कीमती तो सबसे पहले इस note में आपको signature दिखाई देना चाहिए शक्ति कांत दास के हिंदी और इंग्लिश में ये signature आपको दिखाई देंगे शक्ति कांत दास के गवर्नर शक्ति कांत दास के इस note को बलटने पर side में आपको लिखा दिखाई देगा year 2019 यानि कि इस note का year होना चाहिए 2019 और यहाँ पर इस note का prefix होना चाहिए 9VW at L W की जगह 9VW जी हाँ 9VW इस note का होगा prefix और अब बात करें insert की तो इस note का insert plane है जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया है कि बहुत सारे star के note में या बहुत सारे notes में आपको insert यानि कि जो capital letters star के पीछे या serial number के पीछे हलका सा दिखाई देता है वो कुछ note में नहीं होता missing होता है, दिखाई नहीं देता तो उस तरह के notes को कहा जाता है plane insert यानि कि इस note में आपको कोई भी insert लिखा दिखाई नहीं देगा अगर ये तीन combination या यू कहें कि ये चार combination including insert आपको दिखाई देते हैं अपने star के note में तो ये भी एक किमती star का note है और इसकी value आपको मिल सकते है 2000 रुपे से लेकर 3000 रुपे के बीच depending on condition and market demand मैं बार बार market demand word इसलिए यूज़ करता हूँ क्योंकि star note की demand एक बहुत ही different level पर numismatic field में देखे जाती है जो कई बार बहुत बढ़ती है कई बार बहुत कम हो जाती है इसलिए अपने star के note को सही वक्त तक समाल के रखना और उसे सही वक्त पर सही dealer या सही collector को बेज देना एक इस तरह की opportunity है जो आपको खुद अपने लिए create करना पड़ती है इसलिए मैं बार बार यूस करता हूँ कि market की demand के हिसाब से आपकी note की value बढ़ सकती है घट सकती है तो दोस्तों ये थे 2016 से लेकर 2019 तक के कीमती star के notes 500 रुपे में इसके अलावा भी 2016 से लेकर 2019 तक बहुत से कीमती star के note है लेकिन उनकी कीमत जादा से जादा 650 रुपे से 800 रुपे के बीच है वो भी UNC condition में 2019 के बाद भी 500 रुपे के काफी कीमती star के notes देखने को मिलते हैं जो आप मेरे अगली वीडियो में जल्दी देखेंगे तो फिलहाल के लिए कैसा लगा ये वीडियो मुझे comment box में जरूर बताईए और जो भी लोग इस channel पर नए है वो इस channel को जरूर subscribe करते जाईए जल्दी मिलता हूँ एक नए interesting वीडियो के साथ सिर्फ Indian coin tales पर